Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, all India stray vacancy round का रिजल्ट आ चुका है और Cutoff हाई रही है। हाई रहने का मतलब ये है कि जो Cutoff कम से कम भी 300 रैंक 400 रैंक डाउन जानी थी, वो मात्र 100 रैंक से डाउन ही रही है। यानी कि Cutoff है वो ज़्यादा डाउन नहीं रही है, बहुत ही कम डाउन यानी कि स्लाइटली डाउन रही है थर्ड राउंड से। थर्ड राउंड में जो Cutoff थी उसके बराबर ही रही है, मात्र 70-80 रैंक डाउन गई है, किसी किसी कैटेगरी में थोड़ी सी ज़्यादा गई है। तो आइए मैं आपको थर्ड राउंड का कंपैरिजन के साथ में stray vacancy round की Cutoff बता देता हूं। second राउंड और first round का कंपैरिजन भी आप यहां देख सकते हैं। तो यूआर कैटेगरी के अगर हम बात करें तो 25,050 रैंक यानी कि 652 मार्क्स पर चूड़ा चांदपुर medical college मणिपुर का मिला है, जबकि थर्ड राउंड में ये Cutoff 24,842 थी, second राउंड में ये 22,995 थी और first round में 19,603 रैंक पर ये कॉलेज मिले थे, मतलब कॉलेज मिले थे। अब ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो ओबीसी कैटेगरी में भी ज़्यादा अंतर नहीं रहा है। ये Cutoff 25,079 रैंक पर Cutoff गई है 652 मार्क्स पर, कॉलेज मिला है अंडमान निकोबार। और थर्ड राउंड में अगर देखें तो ओबीसी कैटेगरी की 24,982 रैंक पर गई थी और second राउंड में 23,358 रैंक और first round में 20,281 रैंक पर ये Cutoff गई थी। तो ज़्यादा डिफरेंस थर्ड और स्ट्रे में नहीं रहा है ओबीसी कैटेगरी में भी। अब बात करते हैं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में, तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में भी ज़्यादा अंतर नहीं रहा है, ओनली 134 रैंक का ही फर्क पड़ा है इसमें। तो आइए देखते हैं एक बार 28,836 रैंक मार्क्स सेम है 647 नागालैंड medical college stray round में मिला है, जबकि थर्ड राउंड में ये 28,702 रैंक पर मिला था सेम मार्क्स पर। second राउंड में 26,720 रैंक पर और first round में 23,419 रैंक पर मिला था ये ईडब्ल्यूएस कैटेगरी को कॉलेज। एससी कैटेगरी की बात करें तो सिर्फ थ्री मार्क्स डाउन आई है, थ्री मार्क्स डाउन आई है इसमें थर्ड राउंड से स्ट्रे राउंड में। अभी जो रैंक आया इसमें एससी कैटेगरी को मिला है वो one lakh thirty seven thousand seven hundred fifty nine rank, जिसके मार्क्स थे फाइव फिफ्टी, लेकिन ये थर्ड राउंड में मिला था one lakh thirty three thousand eight hundred seventy two rank, यानी कि फाइव हंड्रेड फिफ्टी थ्री मार्क्स पर।
अभी जो स्ट्रे में एससी कैटेगरी को मिला है 550 पर, वो अंडमान निकोबार medical college मिला है। second राउंड में one lakh twenty five thousand one hundred three rank थी और first round में one lakh five thousand six hundred seventy six rank थी। एसटी कैटेगरी की बात करें तो एसटी कैटेगरी में सिर्फ वन मार्क्स डाउन गई है cut off, one lakh sixty eight thousand six hundred forty rank पर five sixty five twenty six marks पर जोराम medical college मिला है। थर्ड राउंड में ये one lakh sixty six thousand eight hundred forty nine rank था। second राउंड में one lakh fifty five thousand eight hundred twenty six rank था और first round में one lakh forty five thousand two hundred seven rank था। तो ये देखा जाए तो ये काफी ज्यादा Cutoff रही है। जिस प्रकार से हम सोच रहे थे कि कम से कम 300 रैंक डाउन आएगी Cutoff, जनरल कैटेगरी में 200 रैंक डाउन आएगी, ओबीसी कैटेगरी में 300 रैंक डाउन आएगी, तो ऐसा नहीं हुआ है। क्योंकि इसमें ऐसा इसलिए नहीं हुआ है क्योंकि अभी जो स्टूडेंट थे, हायर मार्क्स वाले स्टूडेंट, वो काफी stray vacancy round के लिए बचे हुए थे। वो सोच रहे थे कि स्ट्रे में हमें अच्छी seat मिलेगी, इसलिए उन्होंने अभी तक कोई seat नहीं ली थी, न ही स्टेट में seat ली और न ही ऑल इंडिया के थर्ड राउंड तक seat ली थी। वो स्ट्रे के लिए ही वेट कर रहे थे और स्ट्रे में उन्होंने अच्छी कॉलेज ली है और वेट किया है अभी, तो इस कारण से ये Cutoff ज्यादा डाउन नहीं रही है। तो ये जानकारी थी Cutoff के बारे में, stray vacancy round के बारे में। बाकी अपडेट के साथ में आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।